नमस्कार, अमन त्रिपाठी के साथ आप देख रहे हैं aam aadmi. हमारा देश धीरे धीरे ही सही लेकिन डिजिटल जरूर हो रहा है। वैसे भारत ही क्यों, पूरा वर्ल्ड ही धीरे धीरे डिजिटल होता हुआ नजर आ रहा है। आज आपको कहीं बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है, आप घर बैठे-बैठे कहीं से कहीं पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसी दौर में upi सबसे तेज और आसान पेमेंट का माध्यम बन चुका है। वैसे कुछ लोगों को पता नहीं है कि इससे आप एक दिन में एक सीमा तक ही ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। इन ट्रांजैक्शन की कुछ लिमिट होती है और ये बैंक पर निर्भर करता है। आज के हमारे इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप एक दिन में किस बैंक से कितने रुपए का upi ट्रांजैक्शन कर पाएंगे। बात अगर upi की करें तो इससे आप पैसे भेजते हैं तो आप दिन भर में एक बैंक अकाउंट से मात्र 10 बार ही अमाउंट को ट्रांसफर कर सकते हैं। अभी हाल ही में National Payments Corporation of India ने यह सूचना जारी की है। तो चलिए जान लेते हैं कि किस बैंक की कितनी लिमिट है। उससे पहले ये जान लीजिए कि Transaction Limit का मतलब क्या होता है। Transaction Limit का मतलब है कि आप एक बार में एक दिन में कितना लेन देन कर सकते हैं। पहले बात कर लेते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की। आपकी जानकारी के लिए बता दें, भारत के सबसे बड़े बैंक एसबीआई की upi ट्रांजैक्शन की सीमा सिर्फ और सिर्फ एक लाख रुपए प्रतिदिन है। डेली लेन देन की सीमा भी एक लाख रुपए ही रखी गई है। आईसीआईसीआई बैंक, बात अगर आईसीआईसीआई बैंक की करें तो upi ट्रांजैक्शन की सीमा और डेली लिमिट एक लाख से दस हजार रुपए है। वहीं गूगल पे यूजर्स के लिए ये दोनों ही लिमिट पच्चीस हजार रुपए है। पंजाब नेशनल बैंक, बात अगर पंजाब नेशनल बैंक की करें तो इसकी Transaction Limit पच्चीस हजार रुपए है। डेली upi Transaction Limit की अगर बात की जाए तो वो फिलहाल पचास हजार रुपए तक रखी गई है। इसी के साथ अभी के लिए इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। कैसी लगी आपको ये रिपोर्ट, COMMENT सेक्शन में COMMENT कर अपनी राय जरूर दें और आगे भी ऐसी ही वीडियो से जुड़े रहने के लिए बने रहें हमारे साथ, देखते रहें aam aadmi. धन्यवाद।